दोस्तों आज के समय में जहां बड़े बड़े डेरी लेकर लोग बिरोजियार पैठे हुए हैं वहीं आई टी आई ये कैसा कोर्स है जिसे करने के बाद 100% जॉब मिली जाता है लेकिन इसमें भी आज कल बहुत ही कंपटीशन हो चुका है लेकिन फिर भी कुछ कॉलेज ऐसे ह जहां से आप पढ़ते हैं तो ये कॉलेज आपको पलिसमेंट दिला देते हैं दोस्तों आज की इस वीडियो में इसी परकार के टॉप 10 आई टी आई कोलेज अफ गया के बारे में बात करेंगे जो आपको पलिसमेंट दिलाते हैं तो चली दोस्तों जानते हैं गया के कोलेज के लिस्ट में पहला अस्थान पर आता है गौर्वर्मेंट इंडर्स्ट्रियल ट्रेनिंग इंसिटूट यह कोलेज गया में तथा इसके अस्थापना हुई थी बाइस सिक्टमबर 2014 पर दोस्तों यह हैंसे जीओ डीजी इटी और एंसी भीटी द्वारा एफ्रीगेट यहां से आप डीजल मेकेनिक, फीटर, इलेक्ट्रिशियन, इंफोर्मेशन कमिनिकेशन, टेकनलोजी, सिस्टम मेंटेनेंस, बेल्डर, इलेक्ट्रोनिक्स मेकेनिक, कारपेंटर, फांट्रिमेंट, मशिनिस्ट, पलंबर, सीट मेटल, ठर्नर तथा वायर मैन से आईटी लगब 40 कंपनों के साथ टाइप हुआ है, जो हर साल इस इंसिचूट के बच्चों को जॉब ऑफर करता है, इस कॉलेज के बाद गया के तो, आईटी आई इंसिचूट के लिस्ट में, दो नम्मर पे आता है दोस्तों, बुद्धा आईटी इंसिचूट, इस इंसिचूट क अस्थापना हो थे 20 मार्च 2009 SP में, तथा यह इंसिचूट पांडे पार्सावान गया में है, यह इंसिचूट भी DGET तथा NCBTC से अफिलियेटेट है, यहां से आप इलेक्टिशियन, फीटर, डिजल मेकेनिक और इलेक्ट्रोनिक्स मेकेनिक से आईटी आई कर सकते हैं, इस इस इंसिचूट में भी आपको पलेस में मिल लाता है दोस्तों, यह इंसिचूट भी लगभग 35 कंपनियों के साथ टायप हुआ है, जो बच्चों को हर साथ जॉब अफर करती रहती है, इस इंसिचूट के बाद गया के तोद आईटी आई इंसिचूट के लिस्ट में तीन इस इंसिचूट के बाद दोस्तों, गया के तोप 10 इंसिचूट के लिस्ट में चार्ज नॉमर पे आता है, जामिया इंडर्स्टियल ट्रेलिंग सेंटर, यह इंसिचूट चिर्की बाजार गया में है, तथा इसके अस्थापना होई थी 20 मार्च 2017 में, यह इंसिचूट भी इंसिचूट से ही एफिलियेटेड है, तथा यहां से आप इलेक्टिशियन, फिर्टर और सेवी टेकनोलोजी से आईटिया ही कर सकते हैं, इस इंसिचूट के बाद गया के तोप आईटिया इंसिचूट के लिस्ट में आज नुमर पे है, नौ बिहार आईटिसी इंसिचू इंसिचूट से आप इलेक्टिशियन, फिर्टर और डिजल मेकेनिक से आईटिया कर सकते हैं, इस इंसिचूट के बाद दोस्तों गया के तोप इन आईटिया इंसिचूट के लिस्ट में छे नमर पे हैं, माल्ति प्राइबेट आईटिया इंसिचूट, यह इंसिचूट सा आप इलेक्टिशियन, फिटर और डिजिनल मेकनिक से ITI कर सकते हैं इस इंसिचूट के बाद गया के टॉप 10 ITI इंसिचूट के लीस्ट में साथ नॉमर पे हैं मामंगला ITC इंसिचूट यह इंसिचूट घूमरी तार गया में है तता इसकी अस्थापना हुई थी 19 फरवरे 29 तुए यह इंसिचूट भी NCBT से ही एफ्लिकेटेड है तता इस इंसिचूट से आप फिटर, इलेक्टिशियन और डिसल मेकिनिक से आईटी आई कर सकते हैं इस इंसिचूट के बाद गया के टॉप आईटी इंसिचूट के लिस्ट में आठ नमाते हैं गया आईटी सी इंसिचूट यह इंसिचूट सेर घाटी गया में है तता इसकी अस्थापना हुई थी 15 जूल 2010 इस इस इंसिचूट भी NCBT से ही एफ्लिकेटेड है तता यहां से भी इस इंसिचूट के बाद गया के टॉप टेन आईटी इंसिचूट के लिस्ट में नौ नौमर पे हैं मगर इंडर्स्ट्रेनिंग सेंटर यह इंसिचूट चांद चौरा गया में हैं तथा इसके आज थापना हुई थी 8 जनुवरी 2008 में यह इंसिचूट भी NCBT द्वारा इंसिचूट के बाद गया के टॉप 10 इंसिचूट के लिस्ट में 10 नमर पे हैं सुजान इंसिचूट यह इंसिचूट रासलपूर गया में हैं तथा इसकी अस्थापना हुई थी 19 परवरी 2009 इस पी में यह इंसिचूट भी NCBT से ही एफलियेटेड है तथा यह से आप इलेक इन सिचूट में किस किस ट्रेड से आइटी आई किराए जाता है दोस्टो वीडियो अगर अच्छे लगी हो तो विडियो को लाइप जरू करे और आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और हां दोस्तों बिहार के किसी भी college, university या institute के बारे में पूरी पूरी चानकारी के लिए आप हमारे इस चैनल को subscribe करना न भूलें